बीच में जो पिंक वाली है ना वो आली ये बटा तुमसे ना होपाएगा ये पिंक वाली जो है ये है बीच में अच्छा हमको सिकारिया है आउज इस रिती ही नीचे तु समझा हाँ ये भाली लिदी जी ये ये बड़ी अच्छी बात कही आप आप पाइसा ही पाइसा हो यह जोर जोर से बोल के लोगों को स्कीमें बता दे हेलो गाइस एंड वैलकम बैक टू यूर चैनल वापस से एक नए लोग में आपका स्वागत है और आज हम हैं लकनू के सबसे फेमस मॉल में तो एक नए वुलोग में आपका स्वागत करते हैं चैनल पर बने रहे हैं वीडियो दोस्तों काफी इंट्रेस्टिंग होने वाली है आपको आज हम इस मॉल का पूरा टूर देने वाले हैं यह है यहां की नॉर्मल सी पार्किंग पहले यहां पे गाड़ी ख़़ी कर दिया जाए और हम लोग हेलमेट जो है लेके चले गए थे अपना साथ में इसको पहले वापस रख देते हैं इसमें तो हम लोगों ने जो है हलमेट लगाया बड़े जुगार से आप देख रहे होंगे अभी व्यूटियो में देखे से पीछे अब चले हैं अंदर कहां जा रहे हो भाई दोस्तों वीडियो को अभी से लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि काफी नई नई वीडियो आने वाली है लगनू में आपको हम जितने भी मौले सार खुछ दिखाने वाले हैं दोस्तों इस मौल का इंटेरियल काफी खुछ सूरत है इसको काफी अच्छे से डेकोरेट किया गया है अंदर आ जाओ तो कसम से दिल खुछ हो जाता है देखके यहां करने जा रहा अगर लखनू आये हों और कभी इस मौल में नहीं आये हैं तो आपका लखनू आना बेकार लूल है और अब यह तक यह चल रहा है मौके पे अधियो जा आई है तो दोस्तों लकनू में और भी मौल है सारा मौल है प्लासियो मौल है भी नयकुला है और अभी लेश्टिस्ट में आप सब लोग को पता होगा कि लूलू मॉल भी खुल गया है लेकिन ये अभी लखनू का बेश्ट एट्रेक्शन है आप अगर लखनू में आए हैं और चार बाग के आसपास काई हैं तो आपको सबसे नजदीक में पढ़ने वाला है आप चार बाग से आप हाटो या मेट्रो लेके आराम से इस मॉल तक आ सकते हैं यहां पर आप हर तरह के सावार ले सकते हैं आपको चाहे किचन का सामाल लेना हो एलक्ट्रानिक सामाल लेना हो या जो भी आपको घर का सामान कुछ हो जैसे बच्चे के खिलोने हो गए है या जो आपके रोज के सामान होते हैं खाने पीने के वो सब भी मिल जाएंगे बट यह सब साभान जो आपको दिख रहे हैं यह थोड़ा एक्सपेंसिव हैं प्राइस में आपको थोड़ा महंगे लग सकते हैं बाहर के मुकाबले ये पुरा वोड का प्लेट है इसको यूज का सकते हैं अपने रिगलर खाने पीने में ये कुछ आइस क्यूब रखने का डब्बा हो गया और भी बहुत से सामान आपको मिल जाएंगे यहां पे बच्चों के आ गया खेलने का डिपार्टमेंट है पूरा बच्चों के लिए काफी कुछ यहां पे अरेंज किया हुआ है हर तरह के गेम है शॉल्ट सुद तरह कंदू करेंच मौः शॉल्टी आपको अंब यामी позद्स ौप आपकों सिवर्टमेन ला शॉल्ट्स भंग और उम्ली सुछ उल्टमेज पीं मेर कलथार Igor खने उल्टम पीछ套ी है कि अज हुट बीच में जो पिंक वाली है ना वो यह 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 पीछ में हो यह षर तो गाइस देखा आप लोग वेने कितने ही सांदा तरीके से हम लोग वेने गेम को जीत लिया आप भी इस गेम को बहुत आसानी से जीत सकते हैं बस थोड़ा ध्यान और उर्ती के साथ आप अगर इस गेम को खेलेंगे तो विनर बन सकते हैं और अगर आप लापरवाही करेंगे तो काफी पैसे भी चले जाते हैं तो यहाँ पर बच्चे लोग काफी इन्जोई कर रहे हैं आप अगर फैमिली के साथ में आएंगे तो काफी मज़ा आने वाला यहाँ पर हर तरह के गेम है आप यहाँ पे बाइक राइडिंग भी कर सकते हैं काफी अच्छी इसी राइडिंग है बाइक राइडिंग है इसमें डिस्प्ले में चलता रहता है थ्रीडी मॉडल और बच्चों को काफी अच्छा अच्छा चैट अप लगा हुआ यहां पे यह जूले वगएरा है और हर पर आपको जूले मिल जाएंगे, यहां पर बच्चों के लिए काफी अच्छा जूला लगा हुआ है, काफी अच्छे अच्छे गेम ही, यहां पर आपको काफी अच्छे अच्छे गेम मिल जाएंगे खेलने को और यह काफी अच्छी राइडिंग होती है, इसको करने में करके बस्तो पैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए और भी काफी अच्छे ची वीडियो आने वादी है और काफी जवादस यहां का माहूल है वाज भीड़ वगारा कम है तो इसलिए काफी सनाटा सनाटा सा लग रहा है और आपको यहां पर काफी अच्छे गेम केलने को मिल जाएंगे इस अधिया में 3D गेम है अच्छे लोग इंज्वाइब कर रहे हैं सब अच्छो के लिए काफी अच्छा एट्रेक्शन है और हमारा काफी समय यहां पर बेच चुका है और कहीं टैलने का मौका ही नहीं मिल पा रहा है यहां का लाइटिंग सिस्टम गजब कर लग रहा है यहां पर कार राइड है और जीप राइड है अच्छा बच्चो के लिए झूटे बड़े जूले लगे हुए है यह वी काफी अच्छा जूला है बच्चो के लिए काफी मजएदार चीज़ें यह इस पर चाहे सिंगल जूल सकते हैं या दो तीन लोग चार लोग एक साथ में जा सकते हैं बड़े जूले भी हैं देखने में काफी अच्छा लग रहा है काफी अच्छा न जा रहा है काफी सांदान न जा रहा है यहां का दोस्तों यही सब हैं ज्यादा कुछ में बताने वारा तो है नहीं कि कुछ डीटेल बताएं आप लोग देखी रहे होंगे ज्यादा लग रहा है च्वाटे बच्चों के लिए सिंगल सीट का है और यह मौल का कुछ इस तरह से न जा रहा है उपर का सबसे टॉप पे है सारा सेट अप लगा हुआ है जूले का तो आप अगर बच्चों के साथ आ रहे हैं वर आपको जूले में गेम अगयरा में इंट् से और उपर में ही आपको सेकंड फ्लोर पे थेटर भी मिल जाएगा जो है आप मुई अगयरा देख रहते हैं आपका पी अच्छे अच्छे फिल्म अगरा लगती रहती है आपी उचाई है वाई तीन चाह फ्लोर के बना हुआ यह चार-पांच फ्लोर के है पुरा है हम लो सब्सक्राइब को आई वीडियो पसंद आई होगी और हम लोग बाहर आ गये हैं अब पाइल लिए तो बाहर के कुछ इस तरह रहा होता है यहां पर यह आप नहरिया पड़ता है और मैट्रो भी आती है लेकिन मैट्रो थोड़ा धूर पर पड़ती है आप आप एदम मेन प आने से मिल सकता है तो मिलते हैं किसे नए वीडियो नए टॉपिक में तब तक के लिए शुक्रिया धन्यवाद